अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा कि रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करने का राइट टाइम कौन सा होता है और इस वक्त Nova City Islamabad में सबसे राइट टाइम क्यों है इन्वेस्टमेंट करने का। सबसे पहले जी रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करने का सबसे बेस्ट टाइम कौन सा होता है? ऐसा क्या वक्त होता है कि जिस वक्त आप इन्वेस्टमेंट करें तो आपकी इन्वेस्टमेंट पे आपको नॉमिनल रिटर्न तो मिलते ही मिलते हैं, साथ आपकी इन्वेस्टमेंट जो होती है उसको आप ग्रो करने के साथ साथ आप उसको लॉन्ग टर्म भी अगर मेंटेन करते हैं तो उस पर सिक्योरिटी फैक्टर आपको मिल जाता है। सिक्योरिटी फैक्टर के लिए चंद इंपॉर्टेंट चीज़ें जो होती हैं, इससे पहले कि आप इन्वेस्टमेंट करें उससे पहले जो चंद चीज़ें नॉमिनल होती हैं वो ये होती हैं कि सबसे पहले उस प्रोजेक्ट की लोकेशन क्या है, यानी किस जगह पे लोकेट करता है। अब उस प्रोजेक्ट की लोकेशन में जैसे in the case of Nova City, front इसका सी पैक रूट पे है, बैक श्रीनगर हाईवे पे है, लेफ्ट साइड सी पैक कार्को जोन के साथ है और एयरपोर्ट के साथ एडजेसेंट है, तो लोकेशन तो बहुत प्राइम बन जाती है। सेकंड is के उस प्रोजेक्ट में जिसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसका लीगल स्टेटस क्या है, ये सबसे क्रिटिकल पॉइंट होता है रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करने का। लीगल स्टेटस क्या है? नोवा सिटी केस में अभी तक उसका लीगल स्टेटस जो है वो अभी अप्रूव्ड एनओसी नहीं है, लेकिन जब इन्वेस्टमेंट आप करने लगें अगर NOC just around the corner हो तो आप उसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको उसमें ओवरनाइट अच्छे रिटर्न के चांसेस बन जाते हैं। इन this case कि नोवा सिटी केस में अभी इन्वेस्टमेंट का सबसे गोल्डन टाइम या गोल्डन अपॉर्चुनिटी क्यों है? अब नोवा सिटी में इन्वेस्टमेंट की गोल्डन अपॉर्चुनिटी इसलिए है कि नोवा सिटी का जो एनओसी है that is just around the corner, maybe in fifteen days three और थ्री वीक्स और अ मंथ और सो इसका एनओसी आ जाए। जब एनओसी आ जाएगा तो उसके बाद आपके जो फर्स्ट रेट्स होते हैं उस पर आपको बड़ा नॉमिनल रिटर्न आता है। अब फर्स्ट रेट क्यों इंपॉर्टेंट है? जब भी कोई प्रोजेक्ट लॉन्च होता है the very first rates are very important. कोई भी प्रोजेक्ट के पहले रेट होते हैं ए बी सी डी, कोई भी प्रोजेक्ट उठा लें, जिस प्रोजेक्ट की बात करेंगे उसके पहले रेट की सबसे पहले देखा जाता है यार ये पहले रेट लॉन्च क्या हुआ था। For example in this case Nova City में जैसे पाँच मरला प्लॉट लॉन्च हुआ है बीस लाख रुपए का, रेजिडेंशियल प्लॉट है जो फर्स्ट फेज में लॉन्च हुए थे। अब रेजिडेंशियल प्लॉट जो पाँच लाख रुपए का, जो पाँच मरला प्लॉट जो है बीस लाख रुपए का लॉन्च हुआ, that includes development charges as well. यानी कि इस वक्त बहुत छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स भी आते हैं लेकिन छोटा सा एनओसी अप्रूव्ड होता है तो उसके जो रेट्स होते हैं वो बहुत पीक कर जाते हैं, बहुत डिफरेंट रेट होते हैं। लेकिन इस केस में एक एयरपोर्ट के साथ सोसाइटी हो और सोसाइटी का एनओसी बिल्कुल अराउंड द कॉर्नर हो और उस एनओसी अराउंड द कॉर्नर होने के साथ साथ उसके रेट्स भी बड़े नॉमिनल हों और उसके बाद उस पर डेवलपर का कंसर्न आता है कि डेवलपर जो प्रोजेक्ट ऑफर कर रहा है, यानी आपके पैसे जिसकी जेब में जाएंगे वो इंडिविजुअल या वो अथॉरिटी, वो जो एक अदारा है वो कह रहा है आपसे कि आप 75% of the principal amount pay करें, 25% अमाउंट जो है वो आप पोजेशन में पे करें, और ये ऑफर किया जा रहा है चालीस मंथ्स की इंस्टॉलमेंट पे, फोर्टी मंथ्स की इंस्टॉलमेंट पे। इससे ज़्यादा नॉमिनल चीज़ नहीं हो सकती। अब मैंने बात की थी स्टार्ट में, वीडियो का टॉपिक था कि रियल एस्टेट में राइट टाइम कौन सा होता है, और रियल एस्टेट में राइट टाइम के साथ साथ मैंने दूसरी बात की थी कि नोवा सिटी में राइट टाइम ये इन्वेस्टमेंट क्यों है। आप देखें रियल एस्टेट में राइट टाइम होता है कि जब एनओसी आने वाला हो और आपके पास पहला रेट हो और उसकी लोकेशन अच्छी हो, तो यहाँ पर रियल एस्टेट की बात खत्म हो जाती है। नोवा सिटी के पास ये ऑप्शन जो है ये ज़्यादा फिजिबल क्यों है, मैं उसको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले जी नोवा सिटी में राइट टाइम इस वक्त इन्वेस्टमेंट का इसलिए है कि आप ये वीडियो का रिकॉर्डेड डेट देख लें। इससे आज से तकरीबन थ्री वीक्स और टू वीक्स और मैक्स वन मंथ और सो आपको नोवा सिटी का एनओसी जो है वो मार्केट में सर्कुलेट होता हुआ नजर आएगा। ये तो पहला पहली बात है। दूसरी बात कि नोवा सिटी इस वक्त जो प्रेजेंट फर्स्ट रेट्स हैं उस पर सेल आउट हो रहा है, यानी कि फर्स्ट सेकंड रेट्स लॉन्च हो गए हैं, लेकिन अभी भी फर्स्ट रेट्स पे रेट जो प्लॉट है मार्केट में हमारे पास इन्वेंट्री अवेलेबल है और बहुत सारे सेल्स पार्टनर हैं जिनके पास इन्वेंट्री अवेलेबल होगी। फर्स्ट रेट था प्लॉट का पाँच मरले का उन्नीस लाख पचानवे हज़ार बीस लाख रुपये। अगर आप बात करते हैं सेकंड दस मरला के प्लॉट की, तो दस मरला का जो फर्स्ट रेट था that was thirty seven point five lakh rupees. अगर हम बात करें कनाल के प्लॉट की तो the rate was seventy two point five lakh rupees. ये एक प्रिंसिपल प्राइस है, ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट दे के आप ये प्लॉट बुक कर सकते हैं। ये हो गया सोसाइटी का फर्स्ट रेट। अब एनओसी, एनओसी जब सोसाइटी का आएगा तो फर्स्ट रेट में आपको बहुत नॉमिनल जंप, बहुत अच्छे और बड़े नॉमिनल जंप्स नजर आएंगे। वो क्यों नजर आएंगे? जब रेट्स एनओसी आता है, जिस तरह सोसाइटी होती है उस पर एक आम, अभी तो इस्लामाबाद के रियल एस्टेट बरादरी का एक ट्रस्ट है, एक आमतौर पर कुछ क्लाइंट्स का ट्रस्ट है। जैसे मेरे कुछ क्लाइंट्स हैं जिसको मुझे एक प्रोजेक्ट पर ट्रस्ट है तो वो आंखें बंद कर कहते हैं कि Rizwan we are good with this, क्योंकि मैंने उनको कहा कि यार ये प्रोजेक्ट मुझे सिक्योर फील हो रहा है, you should go for this, क्योंकि उन क्लाइंट्स के साथ एक ट्रस्ट का फैक्टर होता है, उनको पहले किसी ना किसी प्रोजेक्ट में, किसी ना किसी रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट में अर्न करके दिया होता है, उनको बेनिफिट लेके दिया होता है, तो वो उस बेनिफिट के साथ ज़ाहिर सी बात है ट्रस्ट फैक्टर भी आता है, तो ट्रस्ट फैक्टर के साथ साथ वो इस चीज़ को रिगार्ड करते हैं और उस पर इन्वेस्टमेंट कर देते हैं। अब आते हैं जनरल पब्लिक पे। अब जैसे मेरा मेरे क्लाइंट्स हैं वो तो चाहेंगे ज़ाहिर सी बात है इन्वेस्टमेंट करें। अब जनरल पब्लिक कब इन्वेस्टमेंट करती है? जनरल पब्लिक तब इन्वेस्टमेंट करती है जब रियल एस्टेट में एनओसी अप्रूव्ड सोसाइटी हो जाती है। अब जब इसका नोवा सिटी का एनओसी आएगा और ये एक मार्केट का अप्रूव्ड प्रोजेक्ट बन जाएगा तो जाहिर सी बात है कि जनरल पब्लिक का इसमें इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा होगा। नोवा सिटी की टोटल इन्वेंट्री जो है, अगर आप उसकी डिमांड सप्लाई का फैक्टर देखें तो अभी जो डिमांड है वो रियल एस्टेट बरादरी या मेरी फ्रेटर्निटी की तरफ से या मेरी फ्रेटर्निटी के क्लाइंट्स की तरफ से है। अभी जो जनरल पब्लिक की डिमांड है उसने एनओसी के बाद एक बहुत बड़ा सर्ज लेना है, उसने राइज लेना है। जब वो सर्ज और राइज आएगा उस वक्त नोवा सिटी की जो प्राइसेस होंगी वो पीक कर जाएंगी। तो ये फैक्टर होते हैं कि आपको रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करने का राइट टाइम कौन सा होता है। इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल आप इससे देख लें कि नोवा सिटी के ओवरनाइट कमर्शियल सोल्ड आउट हुए, यानी कि नोवा सिटी ने कल कमर्शियल प्लॉट्स लॉन्च किए और कमर्शियल प्लॉट्स चार मरला commercial plot sixty lakh rupees, twenty percent down payment के साथ आपको बारह लाख रुपए डाउन पेमेंट के साथ चार मरला का प्लॉट मिल रहा था। आज वही प्लॉट मार्केट में लोग आपसे प्रॉफिट डिमांड कर रहे हैं। सेकंड, आठ मरला कमर्शियल प्लॉट, आठ मरला कमर्शियल प्लॉट की लॉन्चिंग प्राइस थी वन ट्वेंटी लाख रुपीज़ और डाउन पेमेंट थी ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से बनती है twenty four lakh rupees. Twenty four lakh rupees down payment के साथ वही प्लॉट आज मार्केट में जो प्रॉफिट के साथ डिमांड हो रहा है। ये रीज़न होती है कि ओवरनाइट सेलिंग हुई। पहली बात, एक प्रोजेक्ट एनओसी अप्रूव नहीं है, लेकिन फिर भी ओवरनाइट सेलिंग कैसे हुई? वो इसलिए हुई कि लोगों को पता होता है कि हमेशा सोसाइटी जब अपनी कमर्शियल इन्वेंट्री निकालती है तो ऐसे वक्त पर निकालती है कि जब सोसाइटी में अच्छा बूम आने वाला होता है। अब इसके साथ साथ नोवा सिटी के अंदर जो डेवलपमेंट का स्टेटस है, जाहिर सी बात है एनओसी के बाद वो पीक पकड़ेगा और जो कमर्शियल प्लॉट जिन लोगों ने लिए हुए हैं, as per the management of Nova City, They said कि हम ट्राई करेंगे कि फर्स्ट सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर कुछ कमर्शियल प्लॉट्स का पोजेशन ऑफर कर दें, ताकि उन कमर्शियल प्लॉट्स पे इंडिविजुअल्स अपने ऑफिस वगैरह बनाएं, वहाँ पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करें। उस कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने के साथ साथ ओवरऑल जब डेवलपमेंट साइट की होगी, आपको रेगुलर डेवलपमेंट के साथ मार्केटिंग भी मिलेगी मुख्तलिफ कंपनीज़ की, और जब मार्केटिंग होगी तो इसकी मार्केट में डिमांड और जो सप्लाई का रेशो है वो बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट कर जाएगा। अभी फॉर द टाइम बीइंग जो डिमांड है उससे ज़्यादा डिमांड सप्लाई इक्वल लेवल पे है, यानी कि इतना बहुत नॉमिनल डिफरेंस नहीं है। बट एनओसी के बाद ये जो डिफरेंस है डिमांड सप्लाई का, ये बहुत बड़ा गैप हो जाएगा, यानी कि डिमांड बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि जनरल पब्लिक की जो डिमांड है वो सारी की सारी डिपेंड करती है एनओसी फैक्टर पे। जब एनओसी आएगा, no objection certificate from the concerned relevant development authorities, regulatory authorities, जब वो एनओसी आएगा तो उसके बाद डिमांड में एक बहुत बड़ी पीक आएगी और उसके साथ साथ आपको इसके रेट्स में बहुत बड़े जंप्स नजर आएंगे। ये फैक्टर्स होते हैं रियल एस्टेट में आमतौर पर जो होते हैं इन्वेस्टमेंट का बेस्ट टाइम कौन सा होता है और इस वक्त नोवा सिटी में इन्वेस्टमेंट का राइट टाइम क्यों है। तो ये मैंने आपको डिटेल वीडियो बताने की इसलिए कोशिश की कि इसके आप, आप देखेंगे चंद हफ्तों के दौरान दौरान इसका एनओसी जब आ जाएगा मार्केट में तो आपको मार्केट में बहुत अच्छे रिटर्न्स के साथ मिलेंगे इंशाल्लाह। So yes, this was it from today. अगर आपको नोवा सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।